हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है simple and Unique Kitchen में। आज हम बनाने जा रहे हैं kheel ke dahivade। तो आइए शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमें kheel, उबले हुए आलू, ब्रेड क्रम्स, नमक, गरम मसाला, अमचूर पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, बारीक कटा हरा धनिया, लाल मिर्च पाउडर, हुआ दही, सौंठ, चटनी, ऑयल और पानी की ज़रूरत है। सबसे पहले हम kheel में पानी डालेंगे और इसे आधे घंटे के लिए भिगोने रख देंगे। हमें इसे 30 मिनट के लिए अप्रॉक्स भिगोना है। हमें ये ध्यान रखना है कि अच्छे से डिप हो जाए सारी kheel पानी में, इतना पानी हमें डालना है। अब हम जब तक कि kheel हमारी डिप हो रही है, हम साइड से अपनी इसकी स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। उसके लिए हम उबले हुए आलू को मैश करेंगे अच्छे से। अब इसमें हम नमक अपने स्वाद अनुसार, गरम मसाला, अमचूर पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, बारीक कटा हरा धनिया डालेंगे और इन्हें मिक्स करेंगे। इसकी हम इसे अच्छे से मैश करते हुए, मिक्स करते हुए इसकी अच्छे से अपनी स्टफिंग तैयार कर लेंगे। हमारी स्टफिंग तैयार हो गई है। अब हम इसे साइड से रख देंगे। अब हमारी 25 से 30 मिनट हो गए हैं, हमारी kheel भी भीग गई है। अब हम इसे निचोड़ने के लिए रख देंगे। हम इसे या तो घर में कोई भी चलनी से निचोड़ सकते हैं या फिर आप इसके एकदम महीन कपड़े में अच्छे से निचोड़ सकते हैं, क्योंकि उस कपड़े से आपका एकदम पानी निकल जाएगा और ये एकदम सूखी रह जाएँगी। अब हम इस kheel में ब्रेड क्रम की हुई जो रखी थी हमने वो डालेंगे और इसे मैश अच्छे से मैश करते हुए इसे मिक्स करेंगे। हम जितना हो सके हमें उसे इतना अच्छे से मैश करना है। मैश हो गई हैं। अब हम अपनी कढ़ाई गैस पर रखेंगे और इसमें ऑयल डालेंगे।
और ऑयल को तेज़ गर्म होने के लिए रख देंगे। अब हम अपनी मैश की हुई kheel लेंगे और इसे पूड़ी की तरह से इसे लंबा कर लेंगे और इसमें आलू की स्टफिंग की हुई तैयार इसमें डालेंगे और इसे गोल करते हुए इसे बंद कर लेंगे और इसे घुमा के ओवल शेप में तैयार कर लेंगे। ऐसे करके हम अपने kheel Ke dahivade तैयार कर लेंगे और साइड से रख देंगे। और साइड बाय साइड हमारा ऑयल गर्म हो ही रहा है, उसे हम तेज़ गर्म होने देंगे। ऑयल गर्म हो गया है, अब हम अपने kheel के दही बड़ों को डीप फ्राई कर लेंगे। हमें इन्हें जब तक डीप फ्राई करना है तब तक कि ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए और इन्हें हम पलट पलट के डीप फ्राई करेंगे। इस बात का ध्यान रखें जब कि जब भी आप kheel Ke dahivade ऑयल में डालें तो ऑयल हमारा एकदम तेज गर्म होना चाहिए और फिर आप इसे गैस मीडियम करके इन्हें पकाएं ताकि ये अंदर तक अच्छे से क्रिस्पी पक पाएँ। जो हमारा मथा हुआ दही रखा था हम उसे उठाएंगे और साइड से रख लेंगे। और इसमें हमारा जो kheel Ke dahivade हैं जैसे ही सिक जाते हैं हम डायरेक्ट दही में डिप करते हैं इसे, ताकि ये अच्छे से दही को एब्जॉर्ब कर ले और इसे खाने में अलग ही मज़ा आए। और इसे प्लेट में निकाल लेंगे। आप इसे जैसे भी सॉस चटनी जिसके भी साथ खाना चाहें उसे डालें और इसमें जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, नमक डाल के इसे सर्व करें। अगर आपको हमारी ये dish pasand aayi हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।